पिछले वीडियो में हमने देखा था किस प्रकार Mahatma Gandhi round table conference से जब वापस लौटते हैं तो उन्हें मालूम चलता है कि भारत के अंदर अभी भी कई जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो जेल में बंद हैं। उसके बाद वो दोबारा इस आंदोलन को स्टार्ट करते हैं। आज हम ये जानेंगे सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट में जो डिफरेंट अलग अलग क्लास के लोग थे उन्होंने इस मूवमेंट को कैसे लिया और किस प्रकार से उन्होंने इसको पार्टिसिपेट किया। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे rich peasants like Patidar of Gujarat and Jats of UP. Being producer of commercial crops, they were hard hit by the trade depression and falling prices. As their income disappeared, found it impossible to pay government revenue. जब उन किसानों को ये उस वक्त मंदी चली रही थी और मंदी की वजह से सबसे ज़्यादा जो नुकसान पहुंचा था ये कमर्शियल क्रॉप्स उगाया करते थे और उसका वजह से इनको बहुत सा नुकसान हुआ और इनकी जो प्राइजेस थी इंटरनेशनल मार्केट के अंदर वो गिरने लगी। अब इनको लगा कि इस वजह से जो इनकी इनकम थी वो जाती रही और अब ये कैसे गवर्नमेंट को रेवेन्यू पे करेंगे, ये इनके सामने समस्या थी। तो जब महात्मा गांधी ने सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट को स्टार्ट किया तो इनको लगा कि अब हमारे लिए हो सकता है कि जो रेवेन्यू है वो गवर्नमेंट कम कर देगी, इसलिए इन्होंने बहुत जोश के साथ इस मूवमेंट के अंदर पार्टिसिपेट किया और गवर्नमेंट के ये महात्मा गांधी के जितने भी बाइकाट प्रोग्राम्स थे उसके अंदर उन्होंने हिस्सा लिया। For them fight for Swaraj was against high revenue, but they were deeply disappointed when civil disobedient movement was called off in 1931 without revenue rates revise. Mahatma Gandhi ने जब बिना रेवेन्यू रेट को रिवाइज हुए जब इस मूवमेंट को वापस ले लिया तो इनको बड़ी निराशा हुई। और जब उसके बाद महात्मा गांधी, मैंने लास्ट वीडियो में बतलाया था, वहां से लौटने के बाद गोलमेज सम्मेलन से आने के बाद उन्होंने दोबारा 1934 में इस मूवमेंट को स्टार्ट किया तो जो रिच पीजेंट्स थे उनका इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं रह गया और उन्होंने इसके अंदर पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया। अब हम देखते हैं जो गरीब किसान थे उन्होंने इस मूवमेंट में किस प्रकार से पार्टिसिपेट किया। Small farmers cultivated on landlords land. As depression continued, small farmers found it difficult to pay their revenue. अब जो छोटे किसान थे वो जमीन जो है वो किराए पर लेकर, रेंट पर, लीज पर लेकर जो अमीर किसान थे उनसे जमीन लेकर ही खेती क्या करते थे और बदले में इनको जमीन के ऊपर जो उनको टैक्स देना पड़ता था। जब डिप्रेशन चला था उस मंदी के दौरान सब कीमतें गिर चुकी थी तो इनको लगने लगा कि अब हम रेवेन्यू या हमारा ये जो जमीन के ऊपर जो हमको जो टैक्स चुकाना है इस टैक्स को हम रीपे कैसे करेंगे। इनकी ये डिमांड थी कि अगर हमारा लगान माफ कर दिया जाए तो हम इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट कर पाएंगे या तभी हमारे लिए इस मूवमेंट का सच्चा अर्थ निकलेगा। But Congress did not support this no rent campaign as this might upset landlords.
Congress ने जो गरीब किसान थे इनको सपोर्ट नहीं किया। कारण क्या था? क्योंकि कई अमीर किसान थे वो कांग्रेस को फाइनेंस करते थे, कांग्रेस को फंड दिया करते थे और उनका हिस्सा थे जो लैंडलॉर्ड या बड़े किसान थे। और अगर कांग्रेस छोटे किसानों को सपोर्ट करती या लगान माफ करने के लिए बोलती तो बड़े किसान थे जिनसे कांग्रेस को चंदा मिलता था वो नाराज हो जाती, इसलिए उन्होंने इन किसानों की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। How did business classes relate to the civil disobedient movement? जो बिजनेस क्लास लोग थे, जो बड़ी बड़ी फैक्ट्री चलाया करते थे, इंडस्ट्रीज थे, उन्होंने इस मूवमेंट को कैसे लिया? During First War, Indian merchant and industries made huge profit by colonial policies, restricted business activities. जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई तो पूरे यूरोप में प्रोडक्शन बंद हो गया, सब लोगों को जबरन सेना में भेजा जाने लगा और इस वजह से भारत के जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे उन्होंने इस वक्त खूब प्रॉफिट कमाया और भारत से जितना भी जो माल था वो एक्सपोर्ट किया जा रहा था। पर अब कॉलोनियल पॉलिसीज की वजह से इनके जो बिजनेस थी उस एक्टिविटी के अंदर जो है दिक्कत आने लगी। So they wanted policies which supported them. They wanted protection against imports of foreign goods. ये चाहते थे कि भाई फॉरेन गुड्स जो सस्ती जो आ रही है उनके ऊपर कोई इंपोर्ट प्राइस नहीं लगाई जा रही है और सस्ती मिलती है और हमारे को कंपटीशन करना पड़ता है, उनके ऊपर रोक लगाई जाए और उससे हमारे को बचाया जाए। ये इनकी डिमांड थी। The Indian Industrial and Commercial Congress was formed in 1920। इसलिए उन्होंने भारत के अंदर कमर्शियल कांग्रेस को बनाया 1920 के अंदर और एक इन्होंने इंस्टीट्यूशन भी बनाया जिसको हम आज फिक्की के नाम से जानते हैं। ये इंस्टीट्यूशन उसी वक्त बनाया गया था। Federation of the Indian Chamber of Commerce and Industries was formed in 1927. How did business classes relate to the CDM? इन्होंने सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट को किस प्रकार से लिया? ये जो फिक्की था ये पुरुषोत्तम दास और घनश्याम दास जो बिरला थे उन्होंने इसको बनाया था और ये फाइनेंशियली जो इस मूवमेंट को सपोर्ट कर रहे थे। And refuse to buy and sell imported goods. For the businessman Swaraj mean an end to oppressive colonial prices. जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, इनकी नजर में स्वराज का मतलब या सिविल डिसोबीडिएंट का मतलब यह है कि अब जो ऑपरेसिव पॉलिसीज है उनको समाप्त कर दिया जाएगा। They wanted an environment which could allow the business to flourish. पर कुछ समय बाद उनको ऐसा लगने लगा कि आंदोलन जो है वो वायलेंट हो रहा है, मिलिटेंट एक्टिविटीज बढ़ गई है और इससे मार्केट को नुकसान पहुंचेगा, उनके प्रोडक्ट्स बिकना बंद हो जाएंगे। इसलिए उन्होंने इस मूवमेंट से अपने पैर खींचना शुरू कर दिया। और उसी समय कांग्रेस के अंदर यंगर मेंबर्स का ग्रुप ऐसा था जो सोशलिज्म को सपोर्ट कर रहा था, जिसके ये बिजनेसमैन सख्त खिलाफ थे। तो धीमे धीमे इनका जो रुझान था वो इस मूवमेंट से दूर होता गया। Industrial working class participation of the movement. अब जो इन फैक्ट्रीज में काम करने वाले मजदूर थे उनकी नजर में ये आंदोलन क्या था? Since industrialist were closer to the Congress, workers kept a distance from the movement. क्योंकि जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो कांग्रेस को फाइनेंस करते थे, इसलिए शुरू से ही इन्होंने अपनी दूरी बना के रखी मजदूरों ने। पर कुछ मजदूर जो थे उन्होंने खुलकर इसके अंदर पार्टिसिपेट किया, जैसे नागपुर रीजन के जो मजदूर थे उन्होंने सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट के अंदर पार्टिसिपेशन किया। Those who participated accept Gandhian programme like boycott foreign goods.
Their own movement was against low wages and poor working condition. अब इनकी नजर में सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट का मतलब क्या था? इनकी नजर में था कि जो हमारे को जो कम मजदूरी दी जाती है उसको बढ़ा दिया जाएगा और जो पुअर वर्किंग कंडीशन है उसमें इंप्रूवमेंट होगा, इसलिए इन्होंने जिन थोड़े बहुत लोगों ने आंदोलन को सपोर्ट किया इसी वजह से। But the Congress was reluctant to include workers' demand as a part of its program of struggle. Congress वो बिजनेसमैन की ज्यादा क्लोज थी और उनसे उनका सपोर्ट मिलता था, इसलिए उन्होंने इन मजदूरों की मांग के ऊपर कोई खास ध्यान नहीं दिया। और नेक्स्ट वीडियो में हम स्टडी करेंगे women's participation in the movement. Thank you.